नमस्कार, आज हम इतिहास के दसवें कक्षा का आखिरी अध्याय देखेंगे, जिसमें हम उपन्यासों के बारे में समझेंगे। हमने पिछले अध्यायों में देखा कि किस तरीके से छपाई के प्रचलन के बाद उपन्यासों, उपन्यास पढ़ने वाले और लिखने वालों की संख्या दोनों में इजाफा हुआ था। तो अब उपन्यास सबसे पहले तो ये समझते हैं कि क्यों लिखे जाने लगे। जैसे छपाई का आविष्कार हुआ, लोगों में पढ़ने की रुचि फैलने लगी और जब लोगों में पढ़ने की रुचि फैलने लगी तो लोग उपन्यासों के माध्यम से, कहानियों के माध्यम से अपने विचारों की अभिव्यक्ति करने लग गए। तो उपन्यास या नॉवेल्स जो थे वो मुख्यतः इसके लिए आए थे कि लोग अपने विचार रख सकें। अब विचार दोनों तरीके से रखे जा सकते थे, कुछ जो सोसाइटी में या समाज में एग्जिस्टिंग चीज़ें हैं जो अच्छी हैं उनके बेसिस पे, या जो समाज में कुरीतियाँ हैं उन कुरीतियों को ख़त्म करने के लिए। तो इन दोनों ही केस में, इन दोनों ही हिस्सों में हम देखते हैं कि उपन्यास का एक बहुत बड़ा योगदान था। जब उपन्यास आए तो वो मुख्यतः किन किन चीज़ों पे उनका फोकस था? महिलाओं पे या महिला सशक्तिकरण पे, दूसरा कास्ट ऑपरेशन या जातिवाद के खिलाफ, तीसरा लोगों में आ, समाज सुधार की भावना को जागृत करना, लोगों को नया आयाम देना सोचने का, तो नए तरीके से व्यक्ति सोच सके इस चीज़ पे गौर करना। तो ये सारी चीज़ें उपन्यास के मुख्य बिंदु थे जो हम समझने की कोशिश करते हैं। अब उपन्यास धीरे धीरे क्यों लोगों में इतने प्रचलित होने लग गए? पहली चीज़ तो ये थी कि लोग सोचते थे और समझते थे कि ये इस पे हम विश्वास कर सकते हैं, ये सत्य घटना पे आधारित है। दूसरा, जो उसमें कैरेक्टर्स थे, जो उपन्यास के कैरेक्टर्स होते थे, उनसे लोग अपना एक मोटिवेशन लेने लग गए, लोग उस पर विश्वास करने लग गए और उसको अपना एक आइडियल मान के अपने आम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में उसकी तरफ या उसकी तरह से काम करने की सोचने लग गए। उपन्यास पढ़ के लोगों को प्रसन्नता होती थी, खुशी मिलती थी और वो उनका एक फेवरेट पास टाइम बन गया या फुर्सत के समय पे वो बैठ के उपन्यास पढ़ते थे। जैसा कि हमने देखा औद्योगिकरण के साथ क्या हुआ था, औद्योगिकरण के साथ हमारे इंडिविजुअलिज्म की फीलिंग बहुत बढ़ गई थी। जो आज तक की सोसाइटी सोशल नॉर्म्स पे बेस्ड थी और फैमिली सिस्टम पे बेस्ड थी, अब वो एक इंडिविजुअल सोसाइटी के रूप में रह गई थी। तो जब ये इंडिविजुअल सोसाइटी के रूप में रह गई और व्यक्ति अकेला रह गया तो उसके पास पढ़ने से अच्छा और कुछ भी पास टाइम नहीं था, तो वो नॉवेल्स पढ़ने लगा। ना सिर्फ वो अकेले में नॉवेल्स पढ़ता था, पर जब कम्युनिटी प्लेस में होता था या बड़ी गैदरिंग में होता था तो भी नॉवल पढ़ के उसको इमेजिनेटिव फीलिंग्स जनरेट होती थी और वो सोचता था कि वो एक तरीके से दिन में सपने देख रहा है।
तो ये कुछ चीज़ें थी जो लोगों को बहुत प्रोत्साहित करती थी कि वो अलग-अलग तरीके से नॉवेल्स पढ़ें। शुरुआती तौर पे जो नॉवेल्स आए, जैसे फिडलिंग का टॉम जॉन्स जो नॉवल था, उसमें छः संस्करण थे और छहों की कॉस्ट, हर संस्करण की कॉस्ट तीन शिलिंग थी और तो कुल मिला के अट्ठारह शिलिंग की कॉस्ट थी, जो कि एक लेबरर की या एक श्रमिक की आय से ज़्यादा थी एक हफ्ते की। तो इस तरीके से जो शुरुआती उपन्यास आए थे वो उपन्यास सिर्फ कुछ लोग, अमीर तबके के लोग ही पढ़ सकते थे, आम जनता तक वो नहीं पहुंच पा रहे थे। इसी के तरीके से एपिस्टोलरी नॉवेल्स आए जिसमें सीरीज़ ऑफ लेटर्स था, तो हर हफ्ते मैगज़ीन में उस नॉवल का एक हिस्सा छपता था, फिर अगले हफ्ते अगला हिस्सा छपता था। तो लोगों को ये एक तरीके से बांध के रखता था और लोगों में ये जागरूकता फैलाता था कि अगले हफ्ते क्या होगा, इस चीज़ पे ध्यान दें या इस चीज़ पे गौर करें। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसमें इंटरेस्ट लेने लग गए। इसी तरीके से चार्ल्स डिकन के पिकविक पेपर्स आए, वो भी सीरियलाइज थे। फिर उनका एक पहली बुक आई जिसको बोस कहा गया। तो ये कुछ जनरल चीज़ें थी जो उपन्यासों को लेके हमने पढ़ी। अब उपन्यासों की दुनिया की जब हम बात करते हैं तो शहरों को और समुदायों को इन्होंने बहुत गहरे रूप से प्रभावित किया, क्योंकि आम आदमी उपन्यास की चीज़ों से बहुत ज़्यादा प्रेरित हुआ। और थॉमस हार्डी ने अपने उपन्यास में लिखा था कि किस तरीके से औद्योगिकरण फैलने से जो आम जनता है उसके जो ग्रामीण संबंध हैं या ग्रामीण संस्कृतियां हैं वो धीरे-धीरे समाप्त होती जा रही हैं। तो इस चीज़ पे भी बहुत इंपॉर्टेंट फोकस था। फिर बहुत सारी महिलाएं थीं जिन्होंने नॉवेल्स लिखे। एक फेमस थी जॉर्ज एलियट, जिनका पेन, पेन जो ओरिजिनल नेम था वो मैरी एन इवांस था। और उनका ये मानना था जो फिक्शन है वो महिलाएं और पुरुष समान रूप से अच्छे तरीके से लिख सकते हैं और राइटिंग एक ऐसी प्रतिभा है जिसमें ये माना जाता है कि महिला और पुरुष दोनों ही समान रूप से कारगर हैं। तो उनका एक बहुत बड़ा योगदान था उपन्यासों को, उपन्यास में महिलाओं को लाने का, और बहुत सारी महिलाएं धीरे-धीरे करके उपन्यासों के साथ जुड़ी। जब हम बीसवीं शताब्दी की बात करते हैं तो उपन्यास जो है वो धीरे-धीरे फैलते गए और भारत में भी बहुत सारे आ, कुछ प्रमुख डेवलपमेंट्स हुए जिसके हम यहाँ ब्रीफ में चर्चा करेंगे। जैसे बाणभट्ट का कदम्बरी था वो संस्कृत में लिखा गया, पंचतंत्र को पर्शियन और उर्दू भाषा में लिखा गया जिसको दास्तां कहा गया। उन्नीसवीं शताब्दी में जो आधुनिक विकास हुआ था उसके ऊपर उपन्यास लिखा गया। क्रॉफर्ड और कॉर्ली का बहुत बड़ा योगदान था उपन्यास लिखने में। इसी तरीके से हरीश चंद्र जो थे वो हिंदी साहित्य के अग्रणी माने जाते थे और उन्होंने बहुत सारी भाषाओं से हिंदी में ट्रांसलेट का काम या अनुवाद का काम शुरू किया था। तो बहुत सारे इस तरीके से डेवलपमेंट हुए। आसाम में सबसे पहले मिशनरीज़ के द्वारा लेखन का कार्य चालू हुआ और बंगाल के दो प्रसिद्ध नॉवल थे, करुणा और फूलमोनी, जो कि आसामीज़ में ट्रांसलेट हुए और बाद में आसाम भास्कर उन्नति संस्थान का गठन हुआ, जिन्होंने पत्रकारिता के क्षेत्र में बहुत सारा काम किया। तो ये सारे ही जो नॉवेल्स थे ये पुरानी घटनाओं पर, जो उपन्यास के कैरेक्टर्स हैं उन पर, जो घटनाएं हो रही हैं, जो ऐतिहासिक घटनाएं हुई हैं उन सब पे और लोगों की घरेलू ज़िंदगी से जुड़े हुए थे। इन उप, उपन्यासों का उपयोग कहाँ किया जाता था? उपयोग हमारे अतीत को समझने के लिए किया जाता था, एक लिंक बनाने के लिए समझ किया जाता था सोसाइटी में, जैसे शहर में क्या हो रहा है ये ग्रामीण लोग समझ सकें उस उपन्यास को पढ़ के, या ग्रामीण क्षेत्रों में क्या हो रहा है वो शहर के लोग समझ सकें। ये तो एक एग्जाम्पल की तरह है। इसी तरीके से बहुत सारे जो समाज में बुराइयां हैं, कुरू कुरीतियां हैं, उन पर उनको फोकस बनाकर उनके ऊपर उपन्यास लिखे गए। फिर भाषा के आधार पे सामूहिक डेवलपमेंट्स जो कलेक्टिव सिस्टम्स हैं उन पर किस तरीके से काम किया गया, वो सब इन नॉवेल्स में या उपन्यासों में लिखा गया। तो बहुत सारी पत्रिकाएं अलग अलग आई जो अलग अलग भाषाओं में प्रकाशित हुई। जैसे चंदू मेनन जो थे उन्होंने शुरुआती तौर पे ब्रिटेन की कहानियाँ जो है वो केरल में शुरू की फैलाना, पर उन्होंने देखा कि मलयालम में जो लोग इसको पढ़ रहे हैं, जो मलया जो केरल के लोग हैं जो इसको पढ़ रहे हैं, उनको ये कहानियाँ बहुत ही बोरिंग लगती हैं। तो उन्होंने बाद में उसको छोड़कर अपनी खुद की मलयालम में पुस्तक लिखी जो कि ज़्यादा पॉपुलर हुई। तो लोगों का ये मानना हुआ कि जो वर्नाकुलर लैंग्वेज है या जो लोकल भाषा है, जो आम भाषा है, उसमें अगर लिखेंगे तो वो ज़्यादा पॉपुलर होगी। पर लोगों को पढ़ने से प्रसन्नता मिलने लगी, वो ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई की तरफ आकर्षित होने लगे। और अभी तक हम पढ़ते थे कि किस तरीके से दादी माँ जो है बच्चों को कहानियाँ सुनाती थी, पर यहाँ पर क्या हुआ, जब बच्चों में शिक्षा का स्तर बढ़ने लगा तो वो नॉवेल्स पढ़ के, स्टोरीज़ पढ़ के वो अपने दादा दादी को सुनाने लग गए। तो जो दादी माँ की कहानियाँ हैं उसका एक रिवर्स सिस्टम या उल्टा सिस्टम शुरू हो गया। महिलाओं में बहुत सारी उपन्यासों का प्रचलन हुआ और बहुत सारे उपन्यास लाए गए। राष्ट्रवाद की भावना फैलाने के लिए उपन्यासों का बहुत ही बड़ा योगदान था। तो जोला का जो जर्मिनल था, जिसमें ये बताया गया था कि किस तरीके से एक माइनर की ज़िंदगी है और वो किस तरीके से बदलती है या प्रभावित होती है और किस तरीके से वो एक बहुत कठिन जीवन यापन करते हैं, उसके बारे में बताया। फिर हार्डी की मेयर ऑफ कैस्टर ब्रिज की जो किताब है उसमें ये बताया कि वो जो युवा थे माइकल हेंचार्ड, वो शुरुआत में तो एक अनाज मंडी में व्यापारी थे, पर बाद में वो मेयर बने और किस तरीके से उनकी पर्सनालिटी दोनों तरफ थी, एक तरफ तो वो बहुत ही क्रूर थे और दूसरी तरफ वो बहुत ही दानवीर थे, और किस तरीके से उन्होंने डेवलपमेंट किया या आ, उनकी सोच में बदलाव आया। किपलिंग की जो जंगल बुक थी वो एडवेंचर पर आधारित थी और साहसिक उपन्यास था। इसी तरीके से हेंटी का ड्रेक फ्लेक जो है वो वापस एक साहसिक उपन्यास था, जिसमें उन्होंने कई जगहों की, जैसे मेक्सिको, अलेक्जेंड्रिया, साइबेरिया में जो साहसिक घटनाएं हुई हैं या उन देशों में जाकर साहसिक घटनाओं के बारे में जिक्र किया है। जैक्सन और सुसान की बहुत सारी कहानियाँ अमेरिका में प्रचलित थी। डेफो की जो क्रूज़, रॉबिन्सन क्रूज़ की बुक थी, इसमें क्रूज़ को एक साहसी नायक माना गया और ये माना गया जो क्रूज़ थे वो ये मानते थे कि दूसरे जो कलर्ड लोग हैं वो इन्फीरियर हैं और वो उनके लेवल के नहीं हैं, तो उनको नाम दिया फ्राइडे। और ये माना गया कि वो क्योंकि उनको हमने कॉलोनाइज़ किया है, उनका बिहेवियर अनसिविलाइज्ड है और वो अनएक्सेप्टेबल है सोसाइटी में। पद पद्मान जी ने जो है बहुत सारी उपन्यास लिखे, उनका मुख्य फोकस विधवाओं की दुर्दशा पे था। फिर हालबे ने बहुत सारे उपन्या उपन्यास लिखे, पर वो उपन्यास यथार्थवाद पे आधारित नहीं थे। रिश्वत ने मराठी उपन्यास में अद्भुत घटनाओं को सम्मिलित किया। चंदू मेनन का हमने बोला था कि किस तरीके से इन्होंने इंदुलेख लिखा और इन्होंने ये बताया कि जो मलयाली ऑथर्स हैं वो इस चीज़ को नहीं मानते हैं और उनको ये इंग्लिश कहानियाँ इतनी पसंद नहीं आई, तो उन्होंने अपनी पहली एक मलयालम किताब लिखी जिसको इंदुलेख कहा गया। फिर वीर सलिंगम जो थे वो आंध्र प्रदेश से थे। उन्होंने शुरुआती तौर पे ओलिवर गोल्ड स्मिथ के काम को ट्रांसलेट करने को कोशिश किया, पर वो इतना पॉपुलर नहीं हुआ। बाद में उन्होंने अपना तेलुगु उपन्यास लिखा राजशेखर कारीमत कारीतम्मू, जो कि बाद में ज़्यादा पॉपुलर हुआ। श्रीनिवास दास ने एक किताब लिखी थी परीक्षा गुरु या मास्टर एग्जामिनर, जिसमें उन्होंने कहा था कि किस तरीके से व्यक्ति अपनी पहचान खो देता है और अगर व्यक्ति सच्चाई का साथ दे और अपनी पहचान बनाए रखे तो वो ज़िंदगी की हर लड़ाई में सफल हो सकता है। तो जो युवाओं युवा हैं उनके आंतरिक विकास के लिए ये मुख्यतः किताब लिखी गई थी। खत्री जो थे, जिन्होंने चंद्रकांता लिखी थी, वो एक बहुत ही फेमस उपन्यास था जो हिंदी साहित्य में बहुत पॉपुलर हुआ। प्रेमचंद्र का सेवा सदन जो था वो शुरुआती तौर पे एक कहानी, किस्से कहानियों की तरह था जो समाज की बुराइयों और समाज की कुरीतियों पर आधारित था और किस तरीके से गरीबों का उत्थान हो सकता है, बाल विवाह और दहेज प्रथा के खिलाफ उसमें कहा गया था। बारदोली ने मनोमती लिखा था जो कि पहला ऐतिहासिक उपन्यास था जिसमें बर्मीज़ आक्रमण पे लिखा गया था। दूसरा था चट्टोपाध्याय, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय का दुर्गेश नंदिनी, जिसमें उन्होंने आंगन में एक यात्रा की मेज़बानी किस तरीके से होगी वो उसके बारे में लिखा था। और शुरुआती तौर पे उन्होंने महिलाओं से जुड़े भाषण का इस्तेमाल किया, महिलाओं से जुड़ी भाषा का इस्तेमाल किया गया जिसको मेली कहा गया। और बाद में उन्होंने बहुत सारे उपन्यास लिखे जो कि साधारण भाषा में थे। रोकिया हुसैन जो कि एक विधवा हो गई थी और बाद में कलकत्ता में उन्होंने कन्याओं का एक विद्यालय शुरू किया था। उन्होंने सुल्ताना's ड्रीम लिखी थी जिसमें समाज के आलोचना की थी, एक सटायरिक नॉवल था, सटायरिक उपन्यास था। और बाद में उन्होंने पद्मराग लिखी जिसमें उन्होंने वापस महिलाओं की स्थिति पे फोकस किया। राव ने इंदिरा इंदिराबाई लिखी थी जिन्होंने जिसमें उन्होंने बोला था कि किस तरीके से छोटी उम्र में मजबूर किया जाता है शादी के लिए और उन्होंने समाज में जो स्थिति है उसको सुधारने के लिए लिखा था। चंदू मेनन की हमने इंदुलेख की किताब की बात की, किस तरीके से नाथुम्बरी ब्राह्मण और नायर्स का सिस्टम चलता था केरल में। जो नाथुम्बरी ब्राह्मण्स थे वो अपने आप को सुपीरियर मानते थे नायर से। नायर्स जो थे उन्होंने धीरे धीरे नॉलेज और वेल्थ इकट्ठा किया और इंदुलेख जो थी वो एक पढ़ी लिखी समझदार महिला थी जिन्होंने एक नायर से शादी की जो कि एक सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम दे के पास हुए थे और नाथुम्बरी लैंडलॉर्ड को उन्होंने मना कर दिया था। जेन ऑस्टिन की प्राइड एंड प्रेजुडिस जो थी वो समाज, ग्रामीण समाज में महिलाओं की स्थिति के ऊपर फोकस थी। ब्रोनेट ने जेन एरे लिखी थी जिसमें वापस महिलाओं पे फोकस किया गया था और किस तरीके से उनका शांत व्यवहार और सरल व्यवहार ज़रूरी है उसको बताया गया था। रे जो थे वो एक उड़िया नॉवेलिस्ट थे। इस तरीके से सेनापति जो थे वो वापस एक उड़िया नॉवेलिस्ट थे जिन्होंने छः एकड़ और बत्तीस दशमलव ज़मीन का अनुवाद किया था। इनकी मुख्य कहानियाँ लैंड पोजीशंस पर आधारित थी। फिर चार्ल्स डिकन ने हार्ड टाइम्स लिखा था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें इन्होंने ये बताया था कि औद्योगिक क्रांति के साथ जो औद्योगिक नगरी बसी उसमें कोक टाउन जिसको इन्होंने एक काल्पनिक नगरी माना था उसमें किस तरीके से उद्योग की वजह से परेशानियां आई जो कि आम व्यक्ति को झेलनी पड़ी। इनकी दूसरी प्रमुख किताब थी ओलिवर ट्विस्ट जिसमें इन्होंने पूंजीवाद के तहत शहरी जीवन की जो भयानक स्थिति है उसको दर्शाया था। मूल्स ने बिराबन में ईसाई मिशनरी में आ, के पे फोकस में बेसिकली ये एक ईसाई मिशनरी थे और इन्होंने बंगला में पहला उपन्यास लिखा। बर्मन्स जो थे उन्होंने तिशाश एकती नादिर नाम लिखी जिसमें उन्होंने एक महाकाव्य के बारे में बताया और जो मछुआरा समुदाय है वो किस तरीके से अपना जीवन जीवन यापन करते हैं उसके बारे में लिखा। ये जो थे ये एक उत्तरी केरल के राइटर थे जो कि निचली जाति को बिलोंग करते थे या निम्न जाति के थे और इन्होंने जाति उत्थान के लिए काम किया। बशीर जो थे इन्होंने मलयालम के एक उपन्यासकार थे और इन्होंने शुरुआती तौर पे मुस्लिम्स के लिए लिखा। ये नमक सत्याग्रह में भी भाग लिए थे और इनकी कहानियाँ जो थी वो बहुत ज़्यादा असली जीवन को छूती हुई थी। मुखोपाध्याय की कहानी थी विनिमय। इन्होंने जो है ये एक ऐतिहासिक कहानी लिखी थी और किस तरीके से शिवाजी ये चाहते थे कि औरंगज़ेब एक पीस ट्रीटी कर ले, उस कहानी पे या उस चीज़ पे फोकस किया है और शिवाजी का साथ उस समय मानसिंह ने दिया था। पिल्लाई ने श्रिम्प करके एक किताब लिखी थी चेमनी, जिस पे बाद में एक फ़िल्म भी बनाई गई और इसमें वापस केरल के मछ मछुआरे समुदाय के बारे में लिखा था। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय की आनंद मठ जो थी वो एक उपन्यास था जिसमें ये बताया गया था कि किस तरीके से एक हिंदू शासन की स्थापना हो सकती है। प्रेमचंद्र की रंगभूमि जो थी वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट थी क्योंकि ये व्यक्ति के लोकतांत्रिक मूल्यों पर आधारित थी और इसमें जो है जो डेवलपमेंट्स हैं वो नेशनलिज्म या राष्ट्रवाद के लिए थे। गोदान जो थी वो वापस एक इंपॉर्टेंट कहानी है प्रेमचंद की, जिसमें उन्होंने किसानों के उत्थान की बात की और किस तरीके से बताया कि जो लैंडलॉर्ड थे, जो ब्यूरोक्रेट्स थे, वो किसानों पर अत्याचार करते थे और इस कहानी के जो कैरेक्टर्स थे वो होरी और उनकी पत्नी धनिया थे। रविंद्रनाथ टैगोर ने घारे बहरे किताब लिखी थी जिसमें उन्होंने स्त्री पुरुष के संबंधों के बारे में और राष्ट्रवाद के बारे में मुख्यतः फोकस किया था। तो ये कुछ प्रमुख नॉवेल्स हैं जो हमने समझे हैं। इसी के साथ हमारा कक्षा दस का इतिहास समाप्त होता है। अगर आपको कुछ भी डाउट्स हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य डालिए। बहुत बहुत धन्यवाद।